BBS 3rd year तुथा MBS 3rd semester अंत्रगत Taxation subject को income from business काके यह हमी example अरू solution गरी रहे का संग र आजबनी मा या अरू संग योटा प्रोफेशन संग संग संबन्दीत कोईशन लिए रोपस्तित भाये गोशु र यो कोईशन मा Mr. Sarma चाएं प्राक्टिसिंग लायर होई न अनि उसको चाएं cash basis अनुशार receipt and payment account दीए गोशा र र receipt and payment account संग संग है आमला या additional information अरू गनी दीए गोशा पहले आमी तियो additional information तिरो जाउं र additional information लाई का कां treatment गर्णू पर सा पहले तियो भूजाउं जस्तो फर्स्ट additional information माँशा vehicle was used equally for personal and professional purpose बनाया शा तसर्थ बहेकल संग रिलेटेड जती बने expenses अरूंचन तो expenses को चाएं 50% लाई मात्रे आमी professional माने रहा या accessible income from profession निकालदा समावेश गर्णू बर्षा 50% personal लाई जाएं आमी तिया deduction करना प्राहिद आई न संग समावेश चारे अब आमी के करनू बर्षा बने यो office expenses बाट यो 10,000 10,000 20,000 लाई लेश करने इंट्रेस्ट पैट्टू finance company बनने अलग गई एडिंग मा देखाउने रोयल्टी इंकम बने को चाएं आमी प्रोफेशनल मा चाओ बने प्रोफेशनल मा ही देखाउना पाईं छा तर रोयल्टी इंकम बने को चाएं इंबेश्मेंट इंकम बहेगो उनाले यो रोयल्टी आक्सपेंसेस ला आमी इंबेश्मेंट को एडिंग अंत्र गत लेश करनू बाशा तेस्ताई कंसल्टेंसी फी इंक्लूड सुरुपीस 15,000 रिसीब इन एडवांस बने छा एडवांस मा प्राप्त बहेगो चाओ बने अब एंडिविज्वाल को चाएं प्रोफेशनल को गुरा क्यास बेशी समसार रेकट राखीं छा तसर्थ यानिर क्यास प्राप्त प्राप्त कंसल्टेंसी फी मा अल्रेडी इंक्लूड सुरुपीस 20,000 रिस मेडिकल ट्रीटमेंट बने छा उसको मेडिकल ट्रीटमेंट को लागे आउसोल्ड एक्स्पेंसेस बीत्र 20,000 समावेस गरिएको सारे यह क्लैम इड फर टैक्स क्रेडिट बने छा प्र यह 20,000 को च अप्टो डिस्पोजल वाज रिपीच वान करोड 29,000 लाख दियेगो सा यह चाहिए आमरो लेंड चाहिए डिस्पोजल गरिएको जुन लेंड छा तेसको चाहिए आउटगोईंग बन्नु गर्फा चाहिए एथी कोस्ट को जुन लेंड लाए आमी चाहिए सोल्ड गरेगा अणि तेस्थाहिए इलक्ट्रिसिती ऐन्ठी मेड चाहिए लेंड दिडिपान लेंड लेंड लहाए आउचा अणि इलक्ट्रिसिटी रो-, टैक्सा अफिसंग रिलिएट नबाहे गोले तेसलाहिए यांड़ करना पाउचा virtuos अब आमी इसलाइस सucking गरने दिरा λागऊं From $20 Mark एडवानसमा 15,000 प्राप्त भाएगो तेशाइ मा समावे सब अने गुणाले यो कंसल्टेंची फी लाए आमे अलग गई लेखी रन उपर दाई ना तसर्था इंकम मा यानिरा आमे कंसल्टेंची कॉंसल्टेंची फीव अने आमरो 60,000 गीवन छा यह 60,000 लाई यहां आमी देखाँ छो अने तेस्थे लीगल फीव पने देखो छा लीगल फीव अने सर्विस फीने यह वहाई ना तेसलाइब आमी यहां लेकिन छा अब यह लीगल फीव के सबने TDS को एमाउंट दियेगो छा वन्नु करता आप्टर TDS को वैलू दियेगो नाले यह TDS को फीव लाई ना आमी यहां एड़ गर लेक्षाँ 194,000 जुन TDS को एमाउंट छा तेसमा TDS को एमाउंट वन्ने को 34,235 छा यह लाई एड़ गर आमी चाहें कोती होन्छा त्यों यह था लेखनु पर सा आई ना जस्तो 1,004,000 अनि प्लस TDS वन्ने था 34,235 छा यह लाई आमी एड़ कर छा यह सो करता 2,2,8,2,3,5 आमदर वाई यह दूए आमी TDS लाई गर लेखियों तेस्ते कमिशन रिसीप बने गो छा कमिशन रिसीप पनी एसे एडिंग अंतरगत राखिन चा प्रोफेशन अंतरगत तसर्त मेले यहां समावेश गर दिये कमिशन रिसीप बने रा कमिशन रिसीप बने रा तप आगो 50,000 गी बन छा यह 50,000 लाई एड गरूं बरू यहां औरलाई माथिल्दो यह लेगल एक्सपेंसेश को कुरा मईले क्ये बनी ना बने जस्तो यह नेट फिगरो तेस्माँ TDS डिडॉक्शन गरेरे दिये को उनाले आमी TDS ग्रस अब गरेरे देखाये का सम आई न अब आमी क्ये करनू परे यह जुन TDS को एमाउंच यह बने को एडवांस टैक्स हो ते एडवांस टैक्स बने को उनाले यानि आमी एड़ गर लेखें बने अब टैक्स लेवल्टी निकाली सके पची एसलाई TDS बने रहा आडवांस टैक्स बने रहा लेस गरनू परने उन्छ तेस्ताई कोमिशन यह समावेश गरनू करछा प्रोफेशनल दी रेलेटेड भायो अईना गिफ्ट फ्रॉम क्लाइंट यह गिफ्ट फ्रॉम क्लाइंट बने यह 15,500 यह समावेश गर्षा हो आउस्रेंट रिशीप बने को छा नेट देको यह बने आप इंडिविजल को लाई फाइनल वीद ओ अबेश गरता हैनों शेल्स फ ओल्ड जर्नल भनेश अईना यह अमी प्रोफेशनल है मानींच सेल्स फ ओल्ड जर्नल प्रोफेशनल अर्था अफिसमा जाहिं लेयाएगा जाति पने न्यूजपेपर अरू अने जर्नल आर्टिकल शा अरुछन तीनी यह पूराना भायरा त भायरा अर्टिकल भमसेपर यह अर्णकण प्रोफेशनल इंकम घृब मां इंकलोड गरुट गरना हैा तेश्टायी लोन फ्रमा फाइनस कोमपानी बाट प्राप्था गरेको लोन क्याबिटल नेशर होन फायरा भला अब्युक्ञ काल्ये साउय है अर्ने तेश्टä और पनी यो investment अंदर गत जयाना सा तसर था या में investment को income calculation करदा एसलाइ पनी समय वेस करने परशा अब यो आमरो income side महा देखिये का item हरू इना यून रा एसलाइमी total गर साम रा total गरिड़ा जो gross income निकाल साम gross income from profession आउसा 60,000 50,000 15,500 10,400 is like you got the amro are three six four one three five 364,135 वामद रहीशा अनी यह amro gross income बाटा अब लेश करनू परे liable for deduction मने रहा लेश कर सो आमी liable for deduction अब यह liable for deduction माई या दिये का जदी बने expenses शन जुन प्रोफेशन संगा रिलेटेर हुँँछा तीन यह लामी या समावेश कर दे जान्षों जस्तो subscription to law journal बने चा यह पनी professional income करे प्रोफेशनल इंकम संगा रिलेटेर हो आई तो सर्थ यानी रामी subscription to law journals बने रहा 10,000 आमी या समावेश कर यह अन तेस्ता ही salary पनी देखोछा स्टाफ salary बने रहा तेस्ता ही vehicle expenses सामलाई यान 25,000 देखोछा तो vehicle expenses लाइब हमे प्रोफेशनल expenses माने चा यह अन वेगल expenses अमलाई यानी रह 25,000 गीवन चा तर एडिशनल इंफर्मेशन मा के बन चा बने वेगल वाज योज इकली फर पर्फेशनल और प्रोफेशनल पर्पोस बने चा ता सार्थ प्रोफेशनल पर्पोस बने अर्रिलेटेड अक्सपेंशेश शार। फ्रोफेशनल अक्सपेंशेश माले मातनी यहां समाबेश गरना पाई जा अनि office expenses चांग रिलेटेट बने याई information चा जास्मा 10,000 interest पेट फाइनान्स कमपणी बनने चा आये न? तेशता ही तब अपको royalty collection बनने, royalty collection cost बने, royalty सांग रिलेटेटइद expenses चा यहल्ला आमेnd release करचां यहल्ला लेस करता 65,000 शा देखांचां अब रोयल्टी कॉलेक्शन कॉस्ट और रोयल्टी रिलेटेर एक्सपेंसेस ना आमे रोयल्टी इंकम जाउन शाते ही समावेश गरनु पर्षा तरह इंट्रेस्ट बने गोदा क्यों बने प्रोफेस्टनल परपोज ले लोन टेकन गरीएको उनसाख्षा आमना यहाइस पस्ट दियेगो शाहिंना पर्स्ऩीषा यई वहेखै यहाई चाहिना अमे प्रोफेस्टनल ना बंदा द लाहने बंदाव Whoo! इंट्रेस्ट एक्सपेंसेश बाने रहा फेरी 10,000 लाइग देखावनु पर्षा यह सरी अलोग देडिंग रहा है रहा अनी क्यों बन्दा पासे आमरो इलक्ट्रिसीटी एन इलक्ट्रिसीटी एन टेलीफोन चार्ज बन्याँचा त्यों पनी एसमा समावेश गरनु पर्षा इलक्ट्रिसीटी टेलीफोन टेलीफोन चार्जेश अब यो इलक्ट्रिसीटी एन टेलीफोन चार्जेश को अडिशनल इंफ्रमेशन ना किये बन्चा बने इलक्ट्रिसीटी एन टेलीफोन चार्ज इंगलोड सुबिस टुथाजन फाइन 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 पेमेंट बन्चा तो चाहिए इंकम टेक्स ऑफिस्टांगा रिलेटेड न भाएको उनाले हामी चाहिए तेसलाइ डिडॉक्षन गरना पाउश हों और थात इलिजीबल एक्सपेंचेस हो हो तसर्था आमी यो इलक्टुशिटी रो टेलिफोन को बील भीतर समावेस भाएको उनाले आमी येसलाइ या घटाई रहनु करदाई न जाती देखोशा तेति आमी या समावेस गर दिजाओ तेसलाइ ड्राइंग ड्राइंग बने क्यापिटल नेचर को आइटमों या समावेस गर दाईनाँ डोनेशन पनी पची आमी टेक्सेवल इंकम धैलुलीशन गर्दाई डिडोक्षन गर न गर्षा गिफ्ट दु फ्रेंड बन्दाई चाथ प्रेंड अरू लाइ दियेगो गिप्ट अरू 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 बने चाहिए कि बाई पर्सनल एक्स्पेंसेस अंधर गताऊचा तेल्ला है देखाई देना आउस्वोड एक्स्पेंसेस बने या समाविस अमी गरदाई ना किना मन्दाई यो बने पर्सनल भायो लाइफ इंस्पेंस प्रेमियाम टैक्सेबल इंकम क्याल्कूलेशन गरदाई समाविस गरिंच तेश्ता ये क्लैम करनु पर्सा त्यो पर्सेस अफ लेंड बने र देखो शान्या लेंड बर्सेस गरे गरे अश्या तेशला आमी या देखाउंदेनो तो पने क्यापितल नेच इसला यहाँ संमावेस्काक्णा कर्ण। दि release bok दुछेख को दि Repeat बिन्रोंटिर्ड़न्टरफ उसरिक स्युख आज भी गितिक में मोटवाच पयं各 दो अदू आज़्य कुम्छेक देखई भी में कुछेश्टा प्रोफियूलोक्रा सवाघ। के यह आइटम अरू जहन बने तेसला है यहां समावेश गरनू करशा एक पल्ट कुने आइटम छूट योगी ताइबने बिचार गरूंँ आई कि आई इलक्तरिशी टेलिफान पने गाया ऑफिस एक्सेंच गाया बेगल एक्सेंच गाया इसलेरी गाया इने सब्सक्रिप्सान गाया इने तेस्टै ढेगले लिदागार आइटिशनल मावाईगा आउसोल एक्सणी निंगलोड 20 थाज़न कवर फार इज मेडिकल ट्रीटमे यह लाय हम तोटल गर सांट तोटल गरियर मात ही आमरो ग्रश इनकम बाड़ जी लेस गरन भार सा यह से रिलेस गरियर आये को रिजल्ट आमरो जैंँ एसे सेवल इंकम फ्रम असे सेवल इंकम फ्रम प्रोफेशन है जो आमरो यह आमरो टोटल गरदा 272,500 अंशा अनि मात ही आमरो कती चा बने 364,135 चा यह का आमिलेस गरन भारे यह तो गरदा 91,631 आउद रहे चा यह सेवल इंकम बाए हो धाव सर्य सेवल इंकम क्याल्कुलेशन गरिशागे फाची आम सांग संगेकरत के समने यह आमरो कोईशन ना इंवेस्मेंट रिलेटेड़ आईम हरुबने राती इंवेस्मेंट रिलेडे़ आईम अरुदा आगे आमीजाएँ असे यह आईवल इंकम बना चाहिए उन्ता यो फाइनल वोई दोल्डिंग पेमेंट भाया तेस्ता यहामी शंग यहाँ बहेगो बने रोयल्टी रिसीप छा तेस्ता यहाँ शेल्स प्रोसिट आफ लेंड बनेर देगो छा इन्हीं यह अरलाइचें इन्वेस्मेंट इंकम मानीं छा तासार्था सब आमी यहां रोयल्टी इंकम बनेर ट्वांटी हाँजिन देखाँशा अनि तेस्ता यह शेल्स प्रोसिट बनेर देगो छा यानी र गेन उन्सेल्स अफ लेंड निकालनू बर छा आईना गेन अन्सेल्स अफ लेंड बनेर लेखें आमी अनि खासगरी वान करोर्टीटू ला करोर्ट ट्वांटीनाइन लाक छा एसको डिफ्रेंशेस कोनेको कथी उन्सा थ्री लाक चो थ्री लाक लाया आमी जहीं गेन उन्सेल्स अफ लेंड भनेर क्यापिटल गेन को रूपमा देखाँवना सकीन छा आईना अब आमी संग चाहिए इंकम अरुमा यह उटा यह यह बनेको ग्राश इंबेस्मेंट इंकम आऊशा ग्राश इंबेस्मेंट इंकम तब एको थ्री लाक ट्वांटी खाँजेन अनि एस पाटास इन लेस गरनुपरने आमी एक्सपेंसे शरू आईना एलायाबल फर डिटाक्शन भनेर एलायबल फर डिटाक्शन भनेरा आमी या नीरा देखाऊन पर ने यह उटा रोयल्टी कॉलेक्शन चार्ज बने शोका था न्याँ आफिस एक्सेंसे इंकलूड्स एसमा चाहिए 10,000 भनेको चाहिए रोयल्टी रिलेटेट एक्सेंसेश था इना तशर्था एक्सेंसेश रिलेटेट टू रोयल्टी रोयल्टी संगा रिलेटेटेट एक्सेंसेश भनेको 10,000 चाहिए अरू यह संगा रिलेटेट क्याइपने एक्सेंसेश अरूच हैनन केपने एक्सेंसे शरूच है ना ना तशर्था आमी यह बटा लेस गर दीन चाहूं मातिको फिगर बाटा है ना यह लेस गर यह थी लाग 10,000 भनेको चाहिए आम रो एसेसेबर इंकम फ्रम इन्वेश में ना उचाहूं असे यह बने सीकेंड रिक्वार्मेंट टैक्सेबर इंकम म्तल्दो सक्थार एसेश अलन ना तर्फला ऐसेबर ना तर्फिक्वार्मेंट राटैक्सेबर न्वेश सब्सक्न लो के आल्क्वार्ण गर दिकाहा ह मीं अगी निकालेकर इंसीं fringe प्रोफेशनल इंकम रो इंवेश्मेंट इंकम छा तेसलाइबने यूजगर निकलनो पर्नें छा तसर्थ यानिर मेले एसेशेबल इंकम फ्रॉम प्रोफेशन आयको तेसले एसेबल इंकम फ्रॉम प्रोफेशन नाइटी यूजणो फिसरियो आयको ध्योग तेसले इंवेश्मेंट त्री लाग तन थाज़न और थयो देशतहिं इंडिविजर्वाईगो आले असेसेबल इंकम फ्रम इंपलाइमेंट इपनी इंपलाइमेंट संग रिलेड़ेड के इंकम सा बने देशलाहई बिने जोड़नू बर्छा यो आनेगो आम रोड टोटल इंकम हाऊँशा टोटल एसेबल इंकम मनेगों दुटाला एड़ करूं 91,635 प्लस 3,10,000 दुटा एड़ कर दा 4,40,1635 आउशा अब इस पाटा हमी लेश करनु पर सा अलाइबल फॉर डिटोक्षन बने रहा अलाइबल फॉर डिटोक्षन, कमन डिटोक्षन और लाइबाटा लेश करनु पर सा कमन डिटोक्षन मा योटा आर्सी आंठ्यू, आर्सी ओएड आमीशंग इंप्लामेंट इंकम केई पने शाहिए ना प्रविडेंट फॉंडर सिया ए सिदीजन इंबेश्मेंट रस संगा सम्मान दित केई पने आइटम अरु शाहिए नायमिशंगा तेशपचि बने हम्ला कोईशन महां एक्सपेंच साइड मां डोनेशन दिएको छया याशरी डोनेशन मात्राइत दिएको छया बने तेश्तो डोनेशन आया आमी जनरल डोनेशन महांनों पर श, रर जनरल डोनेशन महानेर आमी यह डोनेशन क्लैम करनों पर श डोनेशन काश्गरी लीमिट वो अदार महां हुने हुथ monsters मैक्सिमम 1 लाक हुँच जनरल डोनेशन को लीमिट और फाईव परसेंट गौरने हुँच फाइब पर्सेंट अफ अई रेको क्वेशन मा आम लाए पोलिशन कंट्रोल कॉस्ट हरू केपनी न दीएको उनाले हमी डायरेक्ट एसेसेबल इंकम बाठा क्याल्कुलेशन करना सकीन छा अब एसेसेबल इंकम हमी शांगा अई लेशा 4,1635 अब एसको आमी 5 पर्सेंट कर शा और एक्च्वल डोनेशन कोईशन मा दीएको सा एक्च्वल डोनेशन भने रख 40,000 की बन सा यो तीन उटाला हमी कंपेर कर सांग जस्तो 5 पर्सेंट क्याल्कुलेशन करों यो 5 पर्सेंट क्याल्कुलेशन करदा 20,081.75 अंग रहेशा कंपेर करों वीचेवर इस लोवर और यो तीन उटा मद्दे जुन सान उन्षा तेसेला आमी ऐलायवल डोनेशन भनेर डिटाप्शन गर्शाँ 200,081.75 साइशला 82 बनाहिं डोनेशन आमी यह उटा गर्डायूं तेस्ताई डोनेशन पाचे आज लेस करों अजर एक्जेंशन्स और एक्जाम्सन्स मा अज़ एकोईशन मा आम लाई याल आईपी दिवेसा लाईफ इंस्रेंश प्रमियम याल आईपी बने गो लाईफ इंस्रेंश प्रमियम को खासकरी लिमीट अधार मा कलेम करनू पर्डा मैक्शिमम नेगा 25,000 उन्षा अनि और एक्ट्वल पिर्मियम कोईशन मा दिएगो शा 27,500 यो कंपेर कर्षां whichever is lower बने गो 25,000 उन्षा यसलाय मिया बाट लेस गर्नु करने उन्षा खास गरी अधर एक्जाम्शन मा 168 जी जरु कर्षां ती छोटा अग्जाम्शन अरके कि उन्त बन्था YAL IP, HIP अनि pension, disable, foreign allowance एक्जाम्शन रख रिमोट एर्य एक्जाम्शन और आमी शंग बायक एक्जाम्शन मा यह यहोटा YAL IP नहीं थियो तिसला आमी यहां देखायों रेचला आमी माथी बातर लेस गरियो बने यो आमरोग टेक्सिबर इनकम आउसा माथी बातर 4,16,35 बातर 16,35 जो फिगर बातर 20,82 20,82 माइनस 25,000 लाइन यहां गरियो यहां करदा आमरोग थिरी लाग 56,553 आम गरियो इचा आव आमलाई लास्ट रिक्वार्मेन्ट चाट्स लावल्डी निकालनो करने टैक्स लावल्डी क्याल्पुलेशन गरदा अईले इन्डेविजोल को केस था रा इन्डेविजोल को केस मा पने किये था कस्तो कंडिशन था बने जम्मा टैक्सेबल इनकम बने को त्री लाग फिफ्टी श्थाउजेंड फाइफंड फिफ्टी त्री छा अणि यो अज़ यह समा आमी क्ये भीचार करने बने अई निया आमीशंग वा क्यापिटल गेन पने छा जस्तो शेल्स अफ लेंड बने को छा अब सेल्स अफ प्राइबेट लेंड विचिज रेशिटेट बिलो टेन यार एंड शोल्ड एट एन अबब रुबिच टेन लाग इस फाल अंडर देफिनेशन अफ नन बिजनेस चार्जेबल एसेट्स वांचा अई न तासर्थ के बाए बने यानिरा कती येर सम्माचें उसको अनर्शिट्स हा कोईशन मा दियेगो छाईना तर अचें लेंड शोल्ड गरेको कुरा दियेगो छा येशरी जें प्राइबेट लेंड अनि तेसफ़ची बिल्डिंग अरु शोल्ड गरेको कुरा आउंचा बने त तर नन बिजनेस चार्जेबल एसेट्स मद देपने लेंड रो बिल्डिंग टोखेगो छा बने तेती बियला आमी ओनर्शिप अजुम गरेरा जाई टैक्स लावल टी निकालेको सब बंदा वेस्ट हुन छा तासर्थ आमी के गर्शों बने अईले यान दियेको जुन एसे अगी आमी टैक्स लावल टी काल्कुलेशन गर्था अप्टु थी लाग फिटी थाओजेन तीन लाग पचास जार सम्मचे आमी सिंगल को केस मा इंप्लाइमें इंकम भएना भने निल देखाऊं छूं अब अगी आमले निकालेको टैक्सेबल इंकम बनेको कती हो दा मन्द 3,56,553 हो 3,50,000 सम्मचोता आमी टैक्स तीरोनों पर दाइना 50,000 सम्मचो करे अब 65,53 मात रही छा तसर्था एसला आमी के गर्षम भने या निरा आमी क्यापिटल गेन मने रा क्यापिटल गेन मने रा आमरो 65,53 छा तर यो क्यापिटल गेन के मानने करे भने नन बिद्नेस चार्जेबल एसेट्स को नन बिद्नेस चार्जेबल एसेट्स मान थाम की ये इस तो नन बिद्नेस चार्जेबल एसेट्स को ओनर्शिप चाइएक ती माने बने कुरा आमा भरभर छा तासर्था आजूम ओनर्षिप को बिलो 5 YEAR माले एजूम कर दिये ये शरी 5 येर बन्दा कॉम चाहिं एजुम गरे बने मईडे ये तेती बेला चाहिं 5% टाक्स चाहिं के गरनु करशा पेमेंड गरे को या देखाऊनु करशा आईना फाइब येर बन्दा चाहिं बड़ी बन और सिप देखीं चा बने तेती अवस्ता माँ ते वत्यों कंडिशन माँ चे आमी 2.5% टाक्स चाहर्ज गरनु करनेंचा आई और रेस्ट एमाउंट आम्रोच हैं चम्मा 65.53 चा बने येसको आमी 5% चाहर्ज गरनु करनेंचा येसो गर्दा आम्रोच टाक्स लेवल्डी बने को कती आउसा था बन्दा 327.65 आउसा ये 327.65 आउसा येसला आमी टोटल गरें बने यो टोटल टाक्स लेवल्डी आयो अब टोटल टाक्स लेवल्डी बने को 327.65 अब येसमा आमी क्ये गर्णु करने बने लेस एडवांस टाक्स पैड शा येना एडवांस टाक्स पैड बने को कती आउसा था एक पल्ड़ येरों जस्तो आमी शूरुमा लीगल फी बने थेओं लीगल फी मा टीडियस देख होती होनी 34,235 अनी प्लस और कोपनी आमी चंग टीडियस भने रकती शा थीरी ये थावचेन शाने ये श्लाइब ने आमी एडवांस टेख हो शा बने ते श्लाइब ने आमी एडवांस गर्शा वहाँ ग्रसब गरे रहा कताई लेहेगा सामगाने ते श्लाइब ने एडवांस टेख हो शाने ये बने लेश गर्शा तो सथा अईले आमी शंग बहाए को फीगर जोड़ाऊं 34,235 अनी प्लस 3000 आमी एडवांस टेख हो शाने ये बने थावांस टेख हो 37,235 उने रहे शा अनी एशला आमी या बाट लेश गर्णू बर्शा माइनस 327.65 एशो गर्दा के री 36907.35 उना हो शा ये थीचे आमरो नेगेटिव मा आयो तासर्थ यो क्यों शा तवन्दा टेख्स रिफॉंडेड हो शा अब आमी नविशी कान नोड्स ने के लेखनू बर्शा भने या क वैसे पता मेड़ीकल टेक्स क्रेडिको को फुरा थी हो तरह मेडिकल टेक्स क्रेडिक सह एमिदी रैम गर्नस एकटिनओ तवसा तेशन ऩुला ही औंके गरन्न पर chacun और तह हमेडिकल टेक्स क्रेडिक कार्यड़ हो आमिविवाड परसा there is no tax payable so medical tax credit is not allowed for deduction it can be carried forward बनेर आमी एसरीजे नोट लेखना सकीन चा तेस्ताई यो एउडा मातरे नोट आईना आमले हिया देखाउन परने नोट आरू के गेशन बने यो औन सिपको कुराता आमी माथी ने देखी चाक्यों फेरी अलग गये नोट लेखिर आन पर दाईना तर और को कुरा कीए बने आमी यहां कता फाइनल टीडियस बनेर छोड़ेगा आईटम अरूशन ने जस्तो डिविदेन फ्रम नभील बैंक बनने सा योटा आईटम डिविदेन फ्रम नभील बैंक एंड आउसरेंड रिसीप्ट आर दा फाइनल फाइनल विद्वर्डिंग के मेंट्स बनेर आमी यहां है और नोट पनी संग्षां होई लेखने परने उन्चा यो योटा नोट रा यो और को नोट को नोट कोईशन मा आमला आई मेडिकल टैक्स क्रेडिट क्लैम बने करना बने आत्यों ता सर्था येर इस नोट टैक्स पेबल आमी शंगा चाहिए यहां टैक्स तिरुन करने रखम है चाहिए ना नोबेल बैंक एंड हाउस रेंड रेसीब्ड बने चाहिए यो दुटे जैक्यों फाइनल विदोल्डिंग पेमेंड उन ता सर्था ये स्लाइपन आमी समावेश गरना सभी दैना यहार शमक्से मैले हाज प्रॉफेशन संग समाधी त्योटा क्वेशन एवटा एक्जाम्पल लिए रयो कंप्लीर सॉलुशन मैले एसेजिबल एंकम प्र्म प्रॉफेशन देखी टैक्स लेवर्टी संमको सॉलुशन गरें अज़े एस्ता कीशिमका कोईशन अरो लिएरमा उपस्ती दूने नईचू तब सम्मा का लागी यां और संगवाटा बिदा हुँचू आस्त नमस्ते